ये रिष्टा क्या क्या लाता है और ससुराल सिमर का जैसे फेमस टीवी शोग का हिस्सा रह चुकि वैशाली ठककर ने आज अपने फैंस के साथ एक गुड न्यूज शेयर की है देरसल वैशाली को अपने सपनों का राचकुमार मिल गया है और अनका नाम है डॉक्टर अभिनेंदन सिंग वैशाली ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ खूपसरत से तस्वीरे पोस्ट की है जिसमें उनके रोका सरिमनी के जलत दिखाई है वहीं वैशाली ने अपने रोका सरिमनी का एक कलिप भी शेयर किया है जिसमें उनके परिवार के लोगी शामिल हुए अपने रोका सरिमनी में रेट करके साड़ी पैने वैशाली बेहत खूपसरत लग रही है जबकि अभी नंदन ब्लैक आउटफिट में काफी हैंसम नजर आए आपको बता दे वैशाली के होने वाले पती अभी नंदन डॉक्टर होने के साथ सथ मिस्टर अफ्रिका का टैग भी जीट चुके हैं अपने रोका सनिमेनी की तस्वीरे शेयर करते वे वैशाली लिखती है जो आपका है वो आपको दुनिया के दूसरे छोड से भी तून लेगा इस अद्बुचक्स डॉक्टर अभी नंदन सिंग उर्फ मेरे मिस्टर अफ्रिका के साथ रोका हो गया वेशाली की इस पोस्ट के बाद से ही फैन से लेकर टीव इंवरस्टी के अनके दोस्त और को स्टार तक सभी उने बदायां दे रहे हैं आपको बता दे वेशाली ठक करके होने वाले पती अभी नंदन सिंग यूगांडा के रहने वाले हैं और उन दोनों की मुलाकात कुछ मेना पहले ही एक मैट फ्री मुनन साइट के जरिए होई थी खबरों के माने तो दोनों मैं में शादी करने वाले थे लेकिन कोरोना वाइरस की चलते उन्होंने शादी के तारीक को आगे बढ़ा दिया है अपनी शादी के बारे में बात करते हुए वैशाली कहती है मेरे होने वाले पती अभिनंदन सिंग केनिया के एक डेंटल सरजन है अभिनंदन सिंग मिस्टर यूगांडा का टैटल भी जीच चुके है हम दोनोंने एक दूसरे से मुलाकात किये बिना ही शादी के तारीक भी फिक्स कर ली थी हम दोनों मई में शादी करने वाले थे लेकिन वाइरस की वज़े से हमें ये फैसला बदलना पड़ा इसमें फ्लाइट्स में ठीक से काम नहीं कर रही है इसके बद अभिनंदन मुझसे मिलने भारत आए और परिवार ने हम दोनों का रोका करवा दिया हमने रोकी की कोई प्लानिक नहीं की थी सारा काम बस होते ही चला गया आपको बता दे वैशाली ये रिष्टा क्या कहलाता है ये वादा रहा, ये है आशिकी, सिस्रुल सिमर का और मन मोहिनी टू जिसे सीडियल्स में नज़र आ चुकी है और अपने एक्टिंग के पदलत फेंस का दिल भी जीच चुकी है हम वैशाली और अभिनंदन को इस नई शुरुवात के लिए ठेर सारी बदाए देते हैं एंडरेनमेंटर जुड़ी और भी लेटेस अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सस्क्राइब करेंगा जब खबरें